हेलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप क्या आपके प्लांट्स की ग्रोथ रुख गई है लिव्ज येलो हो रहे हैं या फिर लिव्ज के साइड पैचेज ब्राउन हो रहे हैं क्या आपके प्लांट्स में फ्लावरिंग रुख गई है या वेजिटेवल प्लांट्स में बर्ट्स गिर रहे हैं या flowers fruit में convert नहीं हो रहे हैं या आपका प्लांट टू या थ्री मंत से एक जिसी इस्तती में खड़ा है बढ़ नहीं रहा है किया आप अपने plants को जल्दी जल्दी बढ़ाना चाहते हैं तो आप एक दम सही वीडियो में आये हैं आपकी सारी problem का solution इस वीडियो में आप जैसी आपकी leaves में ये वाली problem आए तो आप समझ जाना कि इसमें potation की कमी है आप एक बार देख लीजिए फिर मैं आपको बदाता हूँ सबसे पहले आप देख लीजिए आपकी leaf है इसके side pieces है ये brown हो रहे हैं burn हो रहे हैं और बीच में yellowish आपको color दिख रहा है तो ये potation की कम होती है सेम इस condition इसवाली leaf में भी है ये अब ली्व दिखे कि ये आदी brown है आदी ग्रीन है है याप लीफ दियकिए ये बी आदी brown और अदी green है और इसमें भी side pages brown हो रहे हैं जो इस वाली leaf में हो रहे हैं और इस वाली अब ये condition देखे ये बिल्कुल अलग condition होती है potation की कमी की इस leaf में ये side में brown हो रहा है और इस वाले leaf में ये अलग condition है potation की कमी की और इस वाले leaf में ये side patches brown हो रहा है जल रहा है ये potation की कमी होती है और इस वाले leaf में भी आप देखे ये वाले side patches इसके नीचे से brown हो रहा है तो ये आपको देखना है कि उपर से तो leaf healthy है लेकिन नीचे से ये leaf brown हो रही है और इस वाले leaf में भी देखे side patches brown हो रहा है और बीच में ये leaf काफी healthy है तो ये potassium की कमी की वज़े से होता है तो हम बात करते हैं liquid potas fertilizer पर potas liquid fertilizer organic होती है जो सभी तरह के plants में आप दे सकते हैं आराम से और अगर गलती से ज़्यादा भी plants में पढ़ जाए इसकी dose तो plants को ये हाम नहीं करती क्योंकि ये organic fertilizer है अगर chemical fertilizer ज़्यादा मातरा में plants में पढ़ जाए तो 24 हार्स में plant को जला देती है जिस तरह से plant में nitrogen, potassium, iron, phosphorus, zinc, magnesium इन सब की जरूरत रहती है वैसे ही plants में potas की भी जरूरत रहती है क्योंकि ये बहुत ही जरूरी पोशक्तत होता है plants के लिए potas जमीन में खरीज की रूप में रहता है और इसकी चट्टाने होती है जहां से potas राप्त किया जाता है जो plants के लिए संतुलित और rich diet होती है potas का दूसरा नाम potassium carbonate भी होता है प्राजियन काल में वुडेश यानि लकडी की राख से potas रप्त किया जाता था संस्क्रत ग्रंथों में इसे यवशार भी का गया है market में potas white, red, pink और black color में आते हैं जब भी plant के leaves yellow और leaf के किनारे brown या जुल्चे भी दिखाई दें तो आपको समझ जाना है कि plant में potas के कमिया है तो मैंने आपको पहले ही example दिये थे कि आपको किस-किस टाइप से पहचाना है कि इसमें potas के कमिया है potas, fruit, flowering plants, vegetable plants, उनके color, आकार, plant के कोशिकाओं को मजबूत करने उनके जड़ों को मजबूत करने और उनमें जितने भी कोशिकाई हैं उनमें nutrient को लाने और ले जाने का काम करता है जो plants के लिए बहुत ही जरूरी पोशक्तत होता है अगर आपके plants में birds लगे वे हैं तो आप potas 15-20 दिन में एक बार देते रहें इससे flowering जड़ा होगी flowers बड़े बड़े आने लगेंगे और bunches में आएंगे अगर चिली plant में birds गिर रहे हैं या flowers fruit में convert नहीं हो पा रहे हैं तो आप potas दे सकते हैं अगर आपका curry leaf का plant बढ़ नहीं रहा है या फिर दो से तीन मन्त हो गए हैं आपका curry leaf का plant एक जितना ही खड़ा है तो आप potas दे सकते हैं इससे curry leaf का plant बढ़ने लगेगा क्योंकि curry leaf का plant बहुत दीरे दीरे growth करता है और जब भी growth करना start कर देता है तो काफी speed से growth होता है कभी कभी curry leaf का plant dormancy में भी चला जाता है जिससे वह बढ़ नहीं पाता है इसलिए potas का use कर सकते हैं और plants को 2x की speed से बढ़ा सकते हैं potas मिट्टी की उर्वरर शक्ति को भी बढ़ाता है और उसको उपज़व बनाता है इसके साथ ही soil का PSB बैलेंस करता है और soil की conditioning करता है liquid potas का NPK ratio 0060 होता है और potas 4 type की आती है और उन सब का NPK अलग-अलग होता है वो मैं आपको कभी और बताऊंगा और NPK का मतलब होता है nitrogen, potassium और phosphorus जो 0060 इस liquid potas का होता है और इसमें potation की मातरा 60% होती है पोटास soil की conditioning करता है जिससे roots मजबूत होती है plants में chlorophyll का level increase होता है जिससे plants green बनता है leaf किरने की problem दूर हो जाती है और plant में natural hormones का निर्मान होता है जिससे plant जल्दी जल्दी बढ़ते है प्लांट्स को जल्दी बढ़ाने के लिए जिप्रैलिन, cytokinin, oxyn यह सब hormones responsible होता है potash में nitrogen, potassium, phosphorus, zinc, iron, manganese, carbon, sulfur, boron, nickel, molybdenum यह सब आई जाता है जो plants की all over growth के लिए बहुत ही अच्छे होता है और plant के antibody को भी increase करते है प्लांट को stress free रखते हैं अब हम बात करते हैं कि हम liquid potash को अपने plants में कैसे दे सकते हैं और इसकी dose कितनी होनी चाहिए liquid potash को आप अपने plants में दे सकते हैं जो मैं आपको बताता हूं चलिए यह है liquid potash और यह है 10 लीटर पानी तो आपको एक लीटर पानी के अंदर 4 ml potash यूज करना है जो मैं आपको बताता हूं और यह है 10 लीटर पानी यानि इसमें हमें 40 ml mix करना है और इसको मिक्स कर देंगे तो मैंने इस 10 लीटर पानी में 40 ml liquid potash डाल दिया है और यह आप कोई भी plant में दे सकते हैं वैसे तो आप कोई भी plant में यह liquid potash दे सकते हैं लेकिन अगर आपके flowering plant या फिर vegetable और fruit plant में birds आ रहे हैं तो आप अगर liquid potash दे देंगे तो आपको बहुत ही अच्छे result मिलेंगे यह 6 इंच का छोटा pot है और इस pot में जितना यह liquid fertilizer आप आता है आप डाल सकते हैं और यह fertilizer आपको 15-20 दिन में एक बारी देना है तो यह है प्लांट जो 6 इंच के pot में लगावा है और छोटा है यह plant superfood होता है जो मैं time to time cut करता रहता हूं और इसको मैं आगे बढ़ने नहीं देता और इनकी leaf से आप green tea पी सकते हैं बना के यह है तीन इंच का pot और इसमें भी आप liquid potash दे सकते हैं इसी तरह से ही छोटा pot और फिर बड़ा pot और आप किसी में भी यह fertilizer दे सकते हैं यह 14 इंच का pot और इसमें भी आप liquid potash दे सकते हैं कुछ इस तरह से हैं और इसमें सेमल का plant लगा है तो सेमल एक्टरी होता है तो यह आप देख सकते हैं काफी बड़ा plant है तो इस तरह से आप liquid potash को अपने plants में यूज कर सकते हैं मार्केट में काफी liquid potash मिलते हैं आप कोई भी कंपनी का यूज कर सकते हैं आई होप आपको वैलिबल information काफी अच्छी लगी होगी थैंक्यू फ्रेंड्स फिर मिलेंगे किसी नए वीडियो को साथ तब तक अपना बहुत अच्छे से ख्याल रखें और अगर चैनल पढ़ना है तो पिली चैनल को सबिस्क्राइब भी कर लीजिए क्योंकि आगे आने वाले वीडियो और भी ज़्यादा informative होने वाली है और अगर आपको ये information ज़्यादा अच्छी लगे तो इसे ज़्यादा ज़्यादा शेयर भी कीजिए थैंक्यू और हाँ मैं आपको एक बात बताना तो भूली गया लिकुड़ प्रोटाश को आप एक लीटर पानी में चार एमील तो यूज़ करी सकते हैं अगर आप अपने plants के उपर इसे स्प्रे करना चाहते हैं तो एक लीटर पानी में 2 ml लिकुड़ प्रोटाश लेकरके स्प्रे कर सकते हैं